दोस्तों, जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है वैसे वैसे हमारी दुनिया और भी ज़्यादा अतरंगी होती जा रही है। दुनिया भर में हर रोज़ ऐसी ऐसी घटनाएं घटित होती हैं कि इन्हें बिना देखे इन पर यकीन कर पाना हमारे लिए मुश्किल रहता है। लेकिन कोई बात नहीं, आपको दुनिया भर में घटने वाली हैरत अंगेज, अतरंगी और मजाकिया घटनाओं से रूबरू करवाते हुए आपके ज्ञान के सागर को और बड़ा करने के लिए deep info ने आपके लिए एक सीरीज जारी की, जिसमें अब तक हमने तेरह पार्ट्स बनाए। आज उसी कड़ी में एक बार फिर से हम आपके लिए लेकर आए हैं कॉट ऑन कैमरा वीडियो का पार्ट चौदह। अब तक आपने कई तरह के चोरों और उनकी चोरी करने के अनोखे तरीकों के बारे में सुना होगा, लेकिन अगली क्लिप में आप देखेंगे कि एक महिला शॉपिंग करने के बाद मॉल की पार्किंग से अपनी कार लेकर रवाना हो रही थी कि तभी उसके पीछे से एक व्यक्ति आया और महिला की कार के पीछे एक शॉपिंग कार्ट छोड़कर भाग जाता है। अब कार के पीछे कार्ट देकर महिला उसे हटाने के लिए नीचे उतरती है, लेकिन तभी दूसरी तरफ से ताक लगाए बैठा वही शख्स कार के पास आता है और कार का गेट खोलकर उससे पर्स लेकर नौ दो ग्यारह हो जाता है। इस चोर ने इतने शातिर तरीके से चोरी को अंजाम दिया कि महिला को रवाना होते समय तक भी पता नहीं चला कि उसे चूना लग चुका है। खैर, ये तो सौभाग्य से सी सी टी वी में कैद हो गया, वरना महिला के साथ हुई पर्स चोरी का कोई भी सुराग किसी के भी सामने नहीं आता। अब जो नज़ारा आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं उस पर ज़रा गौर फरमाइएगा, क्योंकि यहाँ आप एक ऐसा दृश्य देखेंगे जिसमें एक ततैया यानी वास्प अपने ही टूटे हुए सर के पास खड़ा है और अपने पैरों की मदद से इसे ढूंढने की कोशिश में जुटा हुआ है। कुछ ही देर इसी तरह से अपना सर ढूंढने के बाद वास्प अपना सर ढूंढने में सफल रहा और सर को पैरों से पकड़कर इसे अपने साथ उड़ा ले गया। कुछ इसी प्रकार की एक और क्लिप में आप एक मक्खी को धड़ से अलग हो चुके अपने सर के साथ खेलते हुए देख सकते हैं। खैर, देखने में आपको विचित्र और असंभव सी घटना लग सकती है, लेकिन जानकारी के लिए बता दें कि वास्प, हाउस फ्लाइज और कॉकरोच जैसे कई जीव अपने सर कटने के बाद भी कई दिनों तक जिंदा रह सकते हैं, क्योंकि उनके शरीर पर काबू करने के लिए सिर्फ दिमाग में ही नहीं बल्कि कुछ अन्य हिस्सों में भी छोटे छोटे दिमाग पाए जाते हैं, जिसके चलते वे सर कटने के बाद भी नहीं मरते, लेकिन सिर्फ उतने ही दिन जितने दिन उनके शरीर में पर्याप्त एनर्जी मौजूद रहती है, क्योंकि सर कटने के बाद वे खाने पीने में असमर्थ हो जाते हैं। भारत में किसी परफॉर्मर के शानदार परफॉर्मेंस के बाद लोगों द्वारा उनके ऊपर पैसे उछालने की आदत से तो आप भली भांति वाकिफ होंगे, लेकिन हाल ही में नवंबर दो हज़ार इक्कीस के दौरान वायरल हुई इस क्लिप में पैसे उछालने का एक अलग ही लेवल देखने को मिला। यहाँ लोग हाथों से नहीं बल्कि गायिका पर लोग बाल्टियां भर भर के पैसे की बारिश कर रहे थे। जानकारी के लिए बता दें कि यह नज़ारा उस समय देखने को मिला जब गुजरात के अहमदाबाद शहर में मशहूर गुजराती फोक सिंगर उर्वशी रडाडिया अपना लाइव परफॉर्मेंस दे रही थी। उर्वशी के गाने लोगों को इतने ज़्यादा पसंद आए कि वे पाँच सौ की गड्डियाँ उड़ाने के साथ साथ बीस और पचास के नोटों से भरी बाल्टियाँ उन पर गिराने लगे। ये देख लोगों ने तंज कसते हुए कहा कि इस तरह से पैसे उछालने से ज़्यादा बेहतर रहता कि इन पैसों को गरीबों में बांटा जाता। आपका क्या कहना है, नीचे हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
मई दो हज़ार इक्कीस के दौरान केन्या मूल के एक यूट्यूबर अफ्रीका एवेंजर्स ने नैरोबी में घूमने जाने वाले टूरिस्ट के लिए एक वीडियो बनाया, जिसमें उन्होंने दिखाया कि कैसे नैरोबी के चोर आपको चंद सेकंड्स में चूना लगा सकते हैं और आपके मोबाइल फ़ोन, पर्स या अन्य कीमती सामान लेकर नौ दो ग्यारह हो सकती हैं। इन जनाब ने अपने कार में कैमरा सेट किया और कार के विंडो से फ़ोन या अन्य कीमती सामान बाहर निकालकर नैरोबी की सड़कों पर घूमने के लिए निकल पड़े। जानकर हैरत होगी कि इस दौरान रास्ते में उन्हें दर्जनों ऐसे चोर मिले जो महज दो से तीन सेकंड्स के समय में लोगों के सामान लेकर भाग जाते। खैर, उन्हें तो सिर्फ चोरों का भांडा फोड़ करना था, जिसके चलते वो अपने सभी सामान को कसकर पकड़े हुए बैठे थे और बिना नुकसान करवाए सुरक्षित घर पहुंच गए। लेकिन इस यूट्यूबर ने सभी चोरों की शक्लें अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर लगभग साढ़े चार करोड़ लोगों के सामने इन्हें बदनाम किया। दोस्तों, भूख और मजबूरी इंसान से कुछ भी करवा सकती है और शायद ऐसे ही कुछ वजह इन चोरों के पास रही होगी। खैर, ये लोग तो अपनी मजबूरी के चलते ऐसा काम करने को विवश थे, लेकिन हम आपके लिए लाए हैं Relevel ऐप, जो भारत का पहला ऐसा प्लेटफॉर्म है जो दर दर की ठोकरें खाकर नौकरी ढूंढने वाले लोगों को मात्र एक सिंपल टेस्ट के जरिए अपने स्किल्स का प्रदर्शन करके उन्हें पंद्रह दिनों के अंदर उनकी ड्रीम जॉब पाने का मौका देता है, वो भी बिल्कुल फ्री। यहाँ आप मात्र एक टेस्ट के जरिए मीशो, रेजर पे, क्रेड, अपग्रेड जैसी सत्तर से ज़्यादा कंपनियों में नौकरी पा सकते हैं। एक हज़ार नंबर की टेस्ट में आपको बस सात सौ से ऊपर नंबर लाने हैं और आपका इंटरव्यू बड़ी बड़ी कंपनियों में स्केड्यूल होगा। टेस्ट की बात की जाए तो इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आपको किसी भी कॉलेज या डिग्री की ज़रूरत नहीं है। टेस्ट ऑनलाइन होते हैं जो आप घर बैठे आराम से दे सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि ये टेस्ट आप बिल्कुल फ्री में दे सकते हैं। अपनी पसंद के किसी भी दिन इसे पूरा कर सकते हैं और एक हफ्ते के अंदर अपना Relevel स्कोर प्राप्त कर सकते हैं। जिन लोगों को Relevel के जरिए अपनी नौकरी मिली है उन्हें आप यहाँ लीडर बोर्ड पर देख भी सकते हैं। नौकरी के साथ साथ इन्हें Relevel ने मैकबुक, आईफोन जैसे अन्य गिफ्ट भी दिए हैं। इसके अलावा Relevel ने अब तक सात करोड़ से भी ज़्यादा रुपये की नौकरी लोगों को दिलवाई है। यहाँ नॉन टेक में सालाना चार लाख और टेक में सालाना छः लाख की न्यूनतम सैलरी की गारंटी है। अठारह साल से ऊपर कोई भी अप्लाई कर सकता है, यहाँ तक कि एक्सपीरियंस्ड लोग भी। नौकरी बदलने वाले Relevel अचीवर्स ने पिछली नौकरी से पचास प्रतिशत तक ज़्यादा सैलरी में बढ़ोतरी हासिल की है। Relevel के जरिए इन कैंडिडेट्स को हिप्टो कंपनी में सालाना अट्ठाईस दशमलव पाँच लाख का पैकेज मिला है। वहीं कानपुर के बीस साल के लड़के तनिष्क को क्रेड कंपनी में सालाना चालीस लाख का पैकेज मिला है। अब जब फ्री में टेस्ट देकर ये सब भी नौकरी पा सकते हैं तो आप किसका इंतजार कर रहे हैं? जल्दी से खुद रजिस्टर कीजिए और अपने दोस्तों को भी बताइए। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अभी रजिस्टर करें। सितंबर दो हज़ार इक्कीस के दौरान महाराष्ट्र के नासिक में एक बिल्ली तेंदुए से भागते समय कुएं में गिर गई और साथ ही साथ दुर्भाग्य से तेंदुआ भी उसके पीछे पीछे कुएं में गिर पड़ा। अब बिल्ली की मौत तय थी, उसके पास अपनी अंतिम सांसें गिनने के अलावा कोई भी उपाय नहीं बचा था। लेकिन तभी कुछ ऐसा देखने को मिला कि वहां खड़े हर एक शख्स का दिमाग घूम गया। तेंदुए ने जैसे ही बिल्ली पर हमला करने की कोशिश की, वैसे ही बिल्ली ने हिम्मत दिखाते हुए अपने आगे के पैरों को उठाया और तेंदुए के सामने खड़ी हो गई। ये देख तेंदुआ घबरा गया और बस गुर्रा कर बैठ गया। कुछ ही समय बाद फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की एक टीम मौके पर पहुंची और दोनों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया। हाल ही में नवंबर दो हज़ार इक्कीस के दौरान चेन्नई में स्थित टीपी चतराम गांव में भारी बरसात के चलते बाढ़ के हालात पैदा हो गए और बात कुछ लोगों की जान पर बनाई। ऐसे में चतराम पुलिस स्टेशन में कार्यरत राजेश्वरी नामक एक महिला इंस्पेक्टर ने मसीहा का रूप लिया और नंगे पांव लोगों की मदद करने मैदान में उतर गई। इसी दौरान उनकी एक क्लिप भी इंटरनेट पर जमकर वायरल हो गई, जिसमें देखा गया कि राजेश्वरी ने एक बेहोश व्यक्ति को अपने कंधों पर उठाया और ऑटो में डालकर हॉस्पिटल पहुंचाया। यहाँ राजेश्वरी अपने आप को महिला पुलिस बताकर पीछे भी हट सकती थी, लेकिन राजेश्वरी ने अपना कर्तव्य और इंसानियत का साथ न छोड़ते हुए काम करते हुए पूरे देश का दिल जीत लिया। और आपका लाइक बटन दबाकर हमें ज़रूर बताएं। मछली पकड़ने के कई तरह के आज तक आपने देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको दिखाएंगे वियतनाम के कुछ इलाकों में काम ली जाने वाली एक ऐसी टेक्निक जिसमें मछुआरे बस पानी में हाथ डालकर बैठते हैं और मछलियां खुद ब खुद उनके हाथों से चिपक जाती हैं। दरअसल मछली पकड़ने के इस तरीके में कांटे की जगह लूफा यानी कि सुखाई हुई तोरी काम में ली जाती है। सबसे पहले लूफा को एक वाटरप्रूफ ग्लू में भिगोकर इन पर मछलियों की खाने की चीज़ें लगा दी जाती हैं और इसके बाद मछुआरे इन लूफा को अपनी उंगलियों पर पहनकर पानी में डुबोकर बैठ जाते हैं। अब जैसे ही मछलियाँ इस पर चिपका हुआ खाना खाने के लिए आती हैं, वैसे ही इस पर चिपक जाती हैं। इन दिनों ये क्लिप भी सोशल मीडिया पर जमकर सुर्खियां बटोर रही हैं, जिसमें देखा गया कि एक खूबसूरत लड़की और उसका पति हाथ में गिफ्ट बॉक्स लिए एक ज्वेलरी शॉप में जाते हैं। कुछ देर इधर उधर सामान देखने के बाद लड़के ने अपने पास ही में पड़े एक महंगे हार के बॉक्स पर अपना गिफ्ट बॉक्स रख दिया। अब जब थोड़ी देर में दुकान मालिक सामान लेने पीछे मुड़ा तो मोहतरमा ने बॉक्स को घुमाकर हार वाले बॉक्स पर इसे पहना दिया, क्योंकि उनका गिफ्ट बॉक्स नीचे से खुला रखा गया था। इसके बाद मौका पाकर दोनों धीरे धीरे से रवानगी लेना शुरू करते हैं, लेकिन इन दोनों शातिर चोरों को मालूम नहीं था कि जनाब ने अपने हार वाले बॉक्स को पहले ही एक रस्सी से बांध कर रखा हुआ था। अब पकड़े जाने के बाद लड़की धीरे धीरे से सरकना शुरू होती है और मौका पाकर भाग निकलती है। वहीं पीछे खड़े उसके पति को दुकान मालिक का कुत्ता पकड़ लेता है। लेकिन जानकारी के लिए बता दी कि ये क्लिप असल में फेक थी, लेकिन चोरों के लिए इस तरह की तकनीक काम में लेना कोई बड़ी बात में नहीं है। मई दो हज़ार बीस के दौरान जापान की क्योटो में एक कपल नदी किनारे बैठा नाश्ता करने की तैयारी कर रहा था। साथ ही साथ बॉयफ्रेंड ने अपने इन खूबसूरत लम्हों को रिकॉर्ड करने के लिए कैमरा भी सेट किया, लेकिन बेचारा जैसे ही कैमरा सेट करके खाना खाने के लिए नीचे बैठा, वैसे ही एक गिद्ध उसकी गर्लफ्रेंड के हाथ से स्नैक्स चुरा कर उड़ जाता है। ये देख एक बार के लिए तो दोनों हैरान रह गए, मगर तभी उनके पीछे से एक व्यक्ति ने आकर उन्हें बताया कि यहाँ ऐसा ही होता है, नदी किनारे कोई भी अपना खाना लेकर नहीं आता, यहाँ पर लोग सिर्फ गिद्धों को ही खाना खिलाने के लिए आते हैं।
मई दो हज़ार इक्कीस के दौरान अमेरिका के किसी रेस्टोरेंट में रिकॉर्ड हुई इस क्लिप में आप देखेंगे कि एक वेटर रेस्टोरेंट के बाहर मौजूद एक सांप को पकड़ने की कोशिश में जुटा हुआ था, लेकिन काफ़ी समय तक जूझने के बाद भी जनाब सांप को नहीं पकड़ पाए। लेकिन तभी रेस्टोरेंट में काम करने वाली उसकी सहकर्मी वेटर आती है और चंद सेकंड्स में ही सांप को अपने हाथ में पकड़कर तालाब में छोड़ आती है। ब्राज़ील के बाहिया में मौजूद इन जनाब से मिली जो लोगों में आकर्षण का केंद्र बनने के लिए अपने बालों में खतरनाक सांप लिए घूमते हैं। लेकिन जानकारी के लिए बता दें कि ये व्यक्ति प्रोफेशनल स्नेक एक्सपर्ट है और बालों में रखा हुआ सांप उसका पालतू सांप है। आप ऐसी गलती भूल कर भी ना करें, यह आपके लिए काफ़ी खतरनाक साबित हो सकता है। हम इंसान सदियों से प्रकृति को नुकसान पहुंचाते आ रहे हैं और सोचते हैं कि कुदरत हमारा क्या बिगाड़ सकती है। अगर आप भी ऐसा सोचते हैं तो बता दें कि कुदरत अगर अपनी पर उतर आए तो कोई भी उसका सामना नहीं कर सकता, जिसका छोटा सा ट्रेलर आप जून दो हज़ार सत्रह के दौरान बांग्लादेश में आए खतरनाक हेल स्टॉर्म से लगा सकते हैं। देखिए कैसे बॉल के आकार के ओलों ने खुली जगह पर मौजूद हर इंसान को सबक सिखाया और अपने घरों की तरफ भागने पर विवश कर दिया। जुलाई दो हज़ार इक्कीस के दौरान इंटरनेट पर एक क्लिप जमकर सुर्खियों में आई, जिसमें देखा गया कि कुछ मनचले लड़के बस स्टॉप पर बैठी लड़की को अकेला पाकर उसके साथ छेड़खानी शुरू करते हैं, लेकिन कुछ ही देर उन्हें सहन करने के बाद लड़की अपना गाउन उतारना शुरू करती है और उसके अंदर से निकलती है एक महिला पुलिस। अब महिला पुलिस के साथ ऐसी हरकत करने के बाद तीनों लड़कों की सिट्टी पिट्टी गुल हो गई। महिला पुलिस ने एक एक करके तीनों की कुटाई की और सरेआम तीनों से उठक बैठक लगवाई। लेकिन आप इस वीडियो को सच माने उससे पहले बता दें कि ये सब प्री प्लान्ड वीडियो या फिर प्रैंक का हिस्सा था, जिसे कुछ लोगों ने सोशल मीडिया पर बिना सही जानकारी के शेयर कर दिया और वीडियो आग की तरह फैलने लगा। आशा करते हैं वीडियो का पार्ट फोर्टीन आपको पसंद आया होगा। सीरीज को जारी रखने के लिए कमेंट बॉक्स में पार्ट फिफ्टीन लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।